दोस्तो हमारे पास आजुका है रेड्मी का नोट 10 तो करते हैं इस फोन के अन्बॉक्सिंग और देखते हैं क्या खास है इस फोन में और इसका डिजाइन कैसा है दोस्तो अगर आप यहों चैनल पहली बार देख रहे हैं तो लाल कलर से सब्सक्राइब लिखाओ को उसको क्लिक कर लीजे दा गूगल एप यह लिखा गया है और बैक साइड के हम बात रहें रेड्मी नोट 10 और उसके कुछ फीचर दिये गए हैं तैसे फुल एमुलेट डॉट डिस्प्ले रेर कामरा 5000 यमेज की बैटरी दी गई है श्नापड़ेगं का 670 डी प्रोसेसर दिया गया है और 4GB और 64GB यह वारियंट है नीचे मेरे इंडिया का टैग दिया गया है जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं और यहां पर देखें ऊपर और नीचे की तरफ तो कुछ यहां पर प्राइजिंग टैग और यहां पर डिटेल्स दी गई है इस फोन की तो करते हैं इंबॉक्स अदर फोन निकाल लेते हैं फोन को काफ़ अच्छी पैकिंग दी गई है और इस बाक्स में तो यहां पर उपर से चुप जाओ रहा है जिसके नंदर हम देखें तो यह वर्यंटिकार्ड़ और यहां पर कवर दिया गया है तो अब यह कवर देख सकते आं आम तोर पर हर मु तो जो आपके फोन को प्रोटक्ट करेगा और बॉक्स में अगर हम देखें तो एक 33W का फास्ट चार्जर दिया गया है जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर यह देख सकते हैं माई की ब्रेंडिंग के साथ यहां पर दिया गया है जो 30W का फास्ट चार्जर आपको अगर दा गिबहैं ओगंता करें तो यहां पर सीटाई दी गई है थोड़ा सा यहां पर खालर यहां पर कर देAK सकते हैं Ky doherै और है और अधिशन दिया गया है स्लयारीव मिन्या मैं दया गया फो कलेकर लेते हैं फों को देखते हैं कोिसा क़लर है डिजाइन जिग उसे कि हमारे पास सेट ब्लैक यहां पर फॉन है आप देख सकते हैं पर इसमें एक पंच घूल डिस्प्ले दिया गया है अगर हम इसके बात करें तो यहां पर shadow black एक color है काफी sign ही यहां पर आ रहा है आप पीछे से देख सकते हैं और design के अगर हम बात करें तो कुछ camera अलग तरीके से यहां पर design करके दिये गए है जिसमें सब सब उपर बड़ा camera है दो camera साथ में फिर एक छोटा सा नीचे दिया गया है साइड में flash दी गई है अगर हम इसके राइट साइड की बात करें तो यहां पर यह देख सकते हैं आप switch of power off वाला बटन और यहां पर finger touch एक ही साथ दिये गए है पावर उसके बाद volume up-down की ऊपर की तरफ देखें तो यहां पर एक speaker grill दिये गया है और IR blaster दिया गया है सेकंडर मैक दिया गया है लेफ साइड के बात करें तो सिर्फ सिम ट्रे दी गई है और अगर हम इसके back side के यहां पर बात करें साइनी लूक के सांसान यहां पर glossy लूक है जो वहां पर देख सकते हैं आसानी से fingerprint यहां पर आ जाते हैं जैसे किया मेरे screen पर देख पा रहे होंगे और यहां पर नीचे की तरफ अगर हम देखें तो यहां पर एक और speaker गिल दिये गया है तो डोली speaker है और यहां पर charging jack और यहां पर headphone jack दिया गया है और एक mic दिया गया है तो इस प्रकार से यहां पर phone का design हमें देखने को मिलता है और मैंने जैसा कि बता है back side में यह देख सकते हैं आप कैसे fingerprint आसानी से लग जाते हैं तो इसके लिए आपको cover लगा के इसमें रखना पड़ेगा ताकि आपके fingerprint इसमें बार बार ना आए phone पे तो बड़िया से यहां पर लूप दिया गया है तो सेट अप हो गया है complete और यहां पर फोन ओपन हो जुका है तो इसको कर लेते हैं ओके और यह देख सकते हैं आप सूपर अमूलेट डिस्पले है और अगर हम आप की बात करें तो आप सारी आप यहां पर हड़ जुकी है जो भी यहां पर government ने बैंक करी थी नेट्फिक्स यहां पर अलेडी इंस्टॉल मिलता है तो आप देख सकते हैं सूपर अमूलेट डिस्पले है काफी अच्छा यहां पर डिस्पले काम कर रहा है बहुत ही स्मूथ है एक स्पूंद एक्स्प्रियेंस आपको मिलेगा कलर ब्राइटनेस आपको काफी अच्छी आपको मिलेंगे इसमें क्योंकि स्पूर अमूलेट डिस्पले है और बैटरी अच्छी चलेगी पहला ऐसा फोन यहां पर है जो की बजर डिंज में सूपर अमूलेट डिस्पलेश दे रहा है पंच होल वाल डिस्पलेई है आप देख सकते हैं यहां पर काफी स्मूथ यहा मैं थोड़ा सा explain लेना चाह रहा हूं क्या कि इसमें दी हैं वो मैं थोड़ा सा देखना चाह रहा था तो अब हम इसके camera features की बात करें तो आप देख सकते है pro mode दिया है video mode दिया है photo mode portrait mode और अगर आप more में जाएंगे तो हम आप नाइड मोड 48 megapixel camera short videos time lapse यह सारे option मिल जाएंगे आपको उपर की तरफ आप देखेंगे तो कुछ ऐसा option मिलता है आपको जिसमें आप इनको तो आएए देखते है camera sample कुछ यह देख सकते हैं आप इसमें एक खास बात यह है कि 10x तक जूम दिया गया है जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूं देख सकते हैं तो यहां पर काफी बढ़ी है यहां पर जूम दिया गया है कुछ camera sample मैंने आपके लिए हैं ताकि आप जान ज अच्छा है इसका camera काम करता है बहुत अच्छी photos आ रही है इस range में तो यह कुछ samples है आप देख सकते हैं यह selfie मैंने लिए है आउट्डोर में यह indoor selfie है portrait mode में मुझे आउट्डोर की photo मैंने ऐसे देखा था जूम करके तो बहुत बढ़ी आ रहा था तब इसकी interference की बात करें त आपके क्या क्या हमें देखने को मिलता है इसकी internal memory कितनी है 64 GB वैसे दी गई है 18.3 GB यहां पर अभी तक यूज हुई है देख सकते हैं और बाकी free आपको मिलेगी device में और MIUI 12.0.1 यहां पर version मिलता है देखने को Android 11 है यहां पर तो काफी अच्छा यहां पर दिया गया है phone में features यहां पर आपको काफी अच्छे मिलते हैं MIUI 12.0.1 दी गई है यहां पर तो देख सकते हैं आपको इस तरीके से interference दिया है तो काफी अच्छा है smooth touch यहां पर आप देख सकते हैं काफी smooth चल रहा है तो एक बार से मैं फटा-फटा आपको इसकी summary दिखा देता हूं आप देख दिखा रहा हूं इसके design मैं आपको दिखाय काफी अच्छा यहां पर दिया गया है कुछ चेंज आपको लगे गया यहां पर फिंगर्प्रिंट जो है वह यहां पर दिया गया है पावर आ बटन के सांथ इसने ब्रकंप का 678 प्रोसेसर यहां पर दिया गया है और जो कि चार्जर आपको बॉक्स में ही मिलता है जो कि आपके फोन को जल्ली से चार्ज कर देगा तो यहां पर देख सकते हैं और यहां पर इसका वाइबरेशन है काफी अच्छा फोन यहां पर देखने को मिलता है तो उमीद है आपको यह फोन काफी अच्छा लगा होगा तो यही थ ही एन्बोक्सिंग इस फोन की दोस्तों अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर नहीं चाहिए तो तुर्ण तबरिये और बैल आई तुर्ण